Hello guys, welcome back to this channel. So friends, Indian market में सितंबर एंड और अक्टूबर मंथ के फर्स्ट हाफ में टॉप फाइव स्मार्टफोन लॉन्च होने वाले हैं, जिनका लोग काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं। एंड आज की इस वीडियो में हम जिन भी स्मार्टफोन के बारे में बात करेंगे वो ऑलमोस्ट कंफर्म है इंडिया पे आने वाले हैं। एंड वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ये भी बता दूं कि इन सभी स्मार्टफोन के डेडिकेटेड वीडियोज़ के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे, आप चेकआउट कर सकते हो। बट फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए लाइक जरूर कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर लो डेली ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियोस पाते रहने के लिए। तो इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर guys Vivo T2 Pro smartphone आता है और ये स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में ट्वेंटी सेकेंड सितंबर को लॉन्च होने वाला है। और स्मार्टफोन में गाइज आपको curved one twenty hertz AMOLED display, MediaTek Dimensity seventy two hundred powerful processor, eighty watt fast charging के साथ sixty four megapixel O I S main camera जैसे फीचर्स मिलेंगे। एंड ये smartphone guys Chinese Vivo S seventeen E smartphone का रीब्रांड होने वाला है। वैसे ये smartphone already guys Indian market में as iQOO G seven Pro smartphone launch हो चुका है। और प्राइसिंग की बात करें तो Vivo T two Pro smartphone Indian market में अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस सेगमेंट में देखने को मिलेगा। और स्मार्टफोन की बैंक ऑफर्स के साथ प्राइस आपको twenty two thousand triple nine rupees तक देखने को मिलेगी। इसके अलावा सेकंड नंबर पर मोटोरोला ब्रांड का moto edge 40 neo smartphone आता है और ये गाइज इंडियन मार्केट में ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर को लॉन्च होने वाला है। एंड ये स्मार्टफोन गाइज ग्रेट प्राइसिंग पर ग्रेट स्पेसिफिकेशन ऑफर करेगा, because इस स्मार्टफोन में आपको अगेन कर्व्ड एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलेगी, जहां पर वन फोर्टी फोर हर्ट्ज की हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट का सपोर्ट दिया गया है। और स्मार्टफोन में फ्रेंड्स आपको MediaTek Dimensity seven zero three zero new processor देखने को मिलेगा और इसके अंततः बेंचमार्क स्कोर सिक्स लाख तक देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर fifty megapixel O I S main camera, thirty two megapixel selfie sensor दिया गया है। इवन इसमें आपको सिक्सटी एट वोट की फास्ट चार्जिंग के साथ फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी। सो ओवरऑल फ्रेंड्स ये स्मार्टफोन काफ़ी ग्रेट वैल्यू लेकर आने वाला है और स्मार्टफोन की प्राइसिंग भी इंडियन मार्केट में आपको अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ देखने को मिलेगी। और थर्ड स्मार्टफोन अगेन गाइज आपको वीवो की तरफ से देखने को मिलेगा, जो कि Vivo V twenty nine five G smartphone होने वाला है। एंड स्मार्टफोन का इंडिया में काफ़ी लोग वेट कर रहे हैं। और स्मार्टफोन में फ्रेंड्स अगेन आपको curve ten bit one twenty hertz AMOLED screen मिलेगी, जहां पर वन पॉइंट फाइव के स्क्रीन रेजोल्यूशन मिलता है। और यहां पर फ्रेंड्स आपको Snapdragon seven seventy eight G processor मिलेगा। बाकी यहां पर fifty megapixel I M X seven double six V O I S main sensor दिया गया है और फ्रंट पे भी फिफ्टी मेगापिक्सल का सेंटर पंचोल सेल्फी कैमरा मिलता है। और स्मार्टफोन को चार्ज करने के लिए 80 वोट की वायर्ड फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। बट इसकी प्राइसिंग गाइज आपको अंडर थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ देखने को मिलेगी। और स्मार्टफोन की ऑफिशियल लॉन्च डेट निकल कर नहीं आई है, बट फ्रेंड्स ये स्मार्टफोन एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इंडियन मार्केट में सितंबर एंड तक लॉन्च किया जाएगा। बट अगर ऐसा नहीं होता है तो definitely guys Vivo V twenty nine 5G smartphone October first half में आपको डेफिनेटली देखने को मिल जाएगा। एंड इस लिस्ट का फोर्थ स्मार्टफोन अगेन गाइज आपको वीवो की V29 सीरीज में ही देखने को मिलेगा। यस, मैं Vivo V29 Pro smartphone की बात कर रहा हूँ। ये smartphone guys Vivo V29 smartphone के साथ ही लॉन्च किया जाएगा। एंड इसमें भी आपको 1.5 के रेजोल्यूशन वाला एक कर्व्ड एमोलेड पैनल देखने को मिलेगा, जिसके साथ 120 हर्ट्ज की हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट का सपोर्ट मिलने वाला है। और इसमें भी 80 वोट की फास्ट चार्जिंग के साथ Sony IMX seven double six V O I S main sensor, 50 megapixel centre punch hole selfie camera दिया गया है। और स्मार्टफोन में फ्रेंड्स आपको MediaTek Dimensity 8200 powerful processor देखने को मिलेगा। लेकिन इससे भी इंटरेस्टिंग चीज़ गाइज, इस बार आपको Vivo V29 Pro smartphone में टेलीफोटो लेंस भी मिलने वाला है। और स्मार्टफोन की इंडियन मार्केट में प्राइसिंग आपको forty two thousand triple nine rupees तक देखने को मिलेगी। एंड इस लिस्ट में फ्रेंड्स लास्ट नंबर पर OnePlus ब्रांड का OnePlus Ace 2 Pro smartphone आता है। अब ये गाइज इंडियन मार्केट में कब तक लॉन्च होगा इसको लेकर कंफर्म इन्फॉर्मेशन नहीं है, बट स्टिल फ्रेंड्स रूमर्स के according OnePlus Ace 2 Pro smartphone Indian market में आपको अक्टूबर मंथ के एंड तक देखने को मिलेगा। और ये स्मार्टफोन गाइज इंडियन मार्केट में आपको OnePlus 11T नेम के साथ देखने को मिल सकता है। और इसकी प्राइसिंग आपको इंडियन मार्केट में forty five to fifty thousand rupees देखने को मिलेगी। एंड इस प्राइस रेंज में guys OnePlus Ace 2 Pro smartphone Snapdragon 8 Gen 2 powerful flagship processor लेकर आता है। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको twenty four G B L P D D R five X latest RAM का सपोर्ट भी मिलेगा। और स्मार्टफोन में curve Q nine plus OLED panel आता है, जिसके साथ वन ट्वेंटी हर्ट्ज की हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट का सपोर्ट दिया गया है। और इसमें फ्रेंड्स आपको flagship 50 megapixel I M X eight ninety O I S main camera भी मिलेगा। बाकी फाइव थाउजेंड एम एच बड़ी बैटरी के साथ 150 वोट अल्ट्रा फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाता है। तो definitely guys OnePlus Ace 2 Pro smartphone भी काफी अमेजिंग स्पेसिफिकेशन कैरी करता है। सो फ्रेंड्स ये कुछ स्मार्टफोन्स थे जो कि इंडियन मार्केट में ऑलमोस्ट कंफर्म है आने वाले हैं। और अगर आपको इन स्मार्टफोन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट में पूछ सकते हो, मैं वहां पर आपका रिप्लाई देने वाला हूं। सो फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही। होपफुली आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और डेली ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियोस के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।